Karnataka में कांग्रेस और जेडीएस की सरकार बचेगी या फिर गिरेगी, इस सवाल पर सस्पेंस अभी भी बना हुआ है, क्योंकि ऑपरेशन लोटस फेल होने के बावजूद बीजेपी अब भी सरकार बनाने की ताल ठोक रही है। वहीं दूसरी ओर बीजेपी के इस दावे पर कांग्रेस ने अपने विधायकों को छिपाना शुरू कर दिया है ताकि बीजेपी दो हज़ार आठ के इतिहास को दोहरा न पाए। दक्षिण राज्य Karnataka में पिछले तेरह दिनों से ऐसा ड्रामा चल रहा है जो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। एक तरफ लगता है कि अब सियासत में जारी उठापटक थमेगी, वहीं अगले ही पल नया मोड़ आ जाता है। बीजेपी का ऑपरेशन लोटस फेल होने के बाद लगा था कि कुछ दिन के लिए मामला शांत हो गया है, लेकिन बीजेपी की जोड़तोड़ की कोशिशें अब भी जारी है। बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष B. S. Yeddyurappa ने दावा किया कि कांग्रेस के छह विधायक हमारे संपर्क में हैं और कभी भी सूबे में कांग्रेस और जेडीएस की सरकार गिर सकती है। वहीं इस दावे के बाद से कांग्रेस की चिंता बढ़ गई है, इसीलिए अब पार्टी ने अपने नेताओं को एयरलिफ्ट करना शुरू कर दिया है। खबर है कि कांग्रेस बेंगलुरु के बाहर एगेल्टन रिजॉर्ट में अपने विधायकों को लेकर गई है। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के साथ साथ पार्टी के अपनों ने भी कांग्रेस की परेशानी बढ़ा रखी है। दरअसल कल शक्ति प्रदर्शन के लिए कांग्रेस ने विधायक दल की बैठक बुलाई थी। इस बैठक में कांग्रेस के चार विधायक नदारद थे। Ramesh जरकीहोली, बी Nagendra, Umesh Jadhav और महेश कुमाथहल्ली इस बैठक में नहीं पहुंचे। बैठक से पहले कांग्रेस विधायकों को जारी नोटिस में पूर्व मुख्यमंत्री Siddarmaya ने चेतावनी दी थी कि विधायकों की गैर मौजूदगी को गंभीरता से लिया जाएगा, लेकिन बावजूद इसके सभी अस्सी विधायक मीटिंग में नहीं पहुंचे, जिसे लेकर पार्टी का कहना है कि बागियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। माना जा रहा है कि कांग्रेस विधायक Ramesh हाल ही में मंत्रिमंडल फेरबदल के दौरान अपना नाम मंत्री पद से हटाए जाने से बेहद नाराज थे। जाधव ने Siddarmaya को लिखा कि वह बीमार होने की वजह से सफर करने में सक्षम नहीं है। वहीं Nagendra ने कहा था कि एक अदालती मामले की वजह से वह सी एल पी बैठक में नहीं आएंगे। वहीं Siddarmaya ने कहा कि अनुपस्थित रहने वाले इन चारों विधायकों को नोटिस जारी कर पार्टी जवाब मांगेगी। साथ ही उन्होंने सत्ता पर संकट के दावे को भी खारिज कर दिया। कांग्रेस ने तो सत्ता में बने रहने का दावा कर दिया, लेकिन अब देखना होगा कि Karnataka का नाटक कब खत्म होगा। DB Live की रिपोर्ट।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।